और मेरे देश के नौजवानों कैसे हो आप सब तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ ऐसी पाँच गाडियों के बारे में जो एक लाख रुपे के अंदर में आ जाती है तो वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए आय बाइक है जो एक लाख रुपे के अंदर में आ जाती है प्लस इसमें आपको सिंगल चैनल ABS मिलता है और BS6 कंप्लाइंट इंजन मिलता है और ये दोनों फीचर्स होने के बाद भी बाइक अंडर वन लेक में आ जाती है जो की काफी अच्छी बात है बाइक के लुक्स और ड DRLS मिलते हैं जो बाइक को एक आई कैची और स्पोर्टी फील देते हैं टायर्स और सस्पेंशन की बात की जाए तो इसमें आपको फ्रेंट में 90 सेक्षन 90 का 17 इंचेस का ट्यूबलेस टायर मिलता है और टेलेस्कोपिक फोक्स विथ हाइड्रोलिक्स डंपर सस्पेंशन इ 159.7 cc का सिंगल सिलेंडर फोर स्ट्रोक फ्यूल इंजेक्टिड बीए सिक्स इंजन जिसकी मैक्जिमम पावर है 15.53 PS एट 8400 आर्पीम और मैक्जिमम टॉर्क है 13.9 नूटर्मीटर एट 7000 आर्पीम का नंबर ओफ गयर्स इस बाइक में आप और माइलेज इस बाइक से के एम पील तक का गेन कर सकते हो और दोस्तों BS6 कंपलाइंट इंजन होने के कारण आपको माइलेज में भी इंक्रीजमेंट देखने को मिलेगा बाइक के प्राइस के बारे में बात किया जाए तो इस बाइक में आपको दो विरियंट्स मिलते हैं पहला सिंगल डिस्क विद एक लाक रुपे के अंदर में आ जाते हैं तो आप अपने बजट की हिसाब से दोनों में से कोई सबी विरियंट ले सकते हो बाकि दोस्तों अपाचे की जितनी तारिफ करो कम है क्योंकि इंडिया में अपाचे लवर्स काफी बाकि जो लोग दिल से इस बाइक को पसंद करत क्योंकि दोस्तों यामा ने इस बाइक में काफी अच्छे फीचर्स दिये हैं जैसे की डिजिटल इंस्टूमेंट कंसोल, सिंगल चैनल ABS यहां तक की BS6 कम्पलाइंट इंजन इस बाइक में आ चुका है और यह सारे फीचर्स होने के साथ ही साथ ये बाइक भी एक लाक रु एलेडी हेडलाइट मिलती है जिसकी विजिबिलिटी काफी अच्छी है और पीछे आपको बल्ब टिल लाइट मिलती है इंजन की बात की जाए तो इसमें आपको मिलेगा 149 CC का सिंगल सिलेंडर एर कूल्ड फोर स्ट्रोक SOHC 2 वाल्व FI BS6 इंजन जिसकी मेक्जिमम पाव गेट्स 5 मिलेंगे और दोस्तों BS6 इंजन के आने से आपको पावर और टॉर्क में माइनर डिक्रीजमेंट देखने को मिलेगा फ्रेंट में आपको टेलिसकोपिक सस्पेंशन मिलेंगे और 100 सेक्शन 80 का 17 इंचेस का ट्यूबलेस टायर मिलेगा और रेयर में आपको स्विं लुक क्रियेट करती है माइलेज इस बाइक से आप अराउंड 50 तो 55 kmpl तक कर सकते हो प्राइस की बात की जाए तो इस बाइक में आपको सरिफ एक ही स्टेंडर्ड वेरियंट मिलता है डूएल डिस्क विच सिंगल चैनल ABS का और इसका प्राइज है 98,000 एक शोरूम डेली बा तीसरे नंबर पर है होंडा SP 125 दोस्तो SP से याद आया हमारे भाई ने निव व्लॉगिंग चैनल स्टार्ट किया है SPS व्लॉग नाम से तो जाओ बंदे को सपोर्ट करो चैनल को सब्सक्राइब करो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा अभी बात करते हैं होंड SP 125 के बारे में दोस्तो SP 125 वन आफ दा बेस्ट बजट फ्रेंडली बाइक है आप सभी के लिए और इस बार तो हॉंडा कंपनी ने इस बाइक में धेर सारे चेंजिस किये हैं क्योंकि हॉंडा की किसी भी बाइक में इंजिन किल स्विच नहीं आता था लेकिन इस बाइक में दिया गया है और फ्रेंट में आपको LED हेडलाइट दी गई है और मेंली बाइक के डिजाइन को पूरा चेंज कर दिया है बाइक को एक बलकी और हैवी लुक देने की कोशिश की गई है और हॉंडा इसमें सकसफुल भी हुआ है क्योंकि बाइक का लुक काफी जादा अमेज और मैक्जिमम टॉर्क है टेन पॉइंट नाइन नुटर मीटर एट सिक्स थाउजन आर पीम का 11 लीटर का इसमें आपको फ्यूल टैंक मिलेगा और नंबर ओगेर्स पांच मिलेंगे और फुली डिजिटल मीटर इसमें आपको मिलेगा बाइक के प्राइस की बात की जाए तो इसमें आपको दो विरियंट्स मिलेंगे पहला SP 125 विथ ड्रम ब्रेक इसका प्राइस है 72,000 एक शोरूम देली और दूसरा SP 125 विथ डिस ब्रेक इसका प्राइस है 77,000 एक बाकी दोस्तों ये बाइक एक मिडल क्लास फैमिली के लिए परफेक्ट है और उन लोगों के कारे में आप अपने व्यूस कमेंट बॉक्स पर जरूर शेयर करें फोर्थ नंबर की बाइक है बजाज पलसर 150 UG5 दोस्तों पलसर नाम नहीं इंडिया में अपनी जगह 2001 से बना रखी है और लगभग इस बाइक को 19 साल हो चुके हैं और आज भी ये बाइक टॉप सिंपल और स्टाइलिश लुक काफी पसंद है और फाइनली बिए सिक्स कंपलाइंट इंजन इस बाइक में आ चुका है इसके फ्रेंट में आपको हेलोजन हेड लैंप मिलता है और कॉर्नर्स पर पाइलेट लैंप मिलते हैं और पीछे आपको LED टेल लाइट मिलती है स्प् टेबल है टायर्स और सस्पेंशन की बात की जाये तो फ्रेंट में आपको टेलेस्कोपिक फोक सस्पेंशन मिलता है प्लस 80 सेक्षन 100 का 17 इंचेस का ट्यूबलेस टायर मिलता है और पीछे आपको ट्विन शौक एब्जॉर्बर गैस फिल्ड सस्पेंशन मिलता है प्लस 100 से फोर स्ट्रोक एस ओ एचसी टू वाल्व एयर कूल्ड DTSI F5 BS6 इंजन जिसका मेक्जिमम पावर है 14 PS at 8500 RPM और मेक्जिमम टॉर्क है 13.25 न्यूट्रमीटर एच 6500 15 लीटर का इसमें आपको fuel tank मिलेगा और number of gears 5 मिलेंगे दोस्तों Pulsar 150 UG5 Twin Disc with Single Channel ABS का प्राइज है 98,000 X Showroom Delhi बाकी इस बाइक के और भी वेरियंट्स आते हैं तो आप अपने बजट के हिसाब से nearby बजाज शोरूम पर contact करके पता लगा सकते हो लेकिन अभी तक जितने भी Pulsar 150 के वो एक लाख रुपे के अंदर में आ जाते हैं बाकी अगर आप 2020 में बाइक लेने की सोच रहे हो और अगर आपका बजट एक लाख रुपे तक है तो Pulsar 150 UG5 आपके लिए best option है और आप comment box पर बताईए कि आपको ये बाइक पसंद है कि नहीं पांचवे नंबर की बाइक है Hero Extreme 200S दोस्तों ये एक fully fared 200cc की sports बाइक है और ये अभी तक की सबसे सस्ती 200cc की sports बाइक है जो एक लाख रुपे के अंदर में आ जाती है बाइक के डिजाइन की बात की जाए तो जादा sporty look ये बाइक create नहीं करती है लेकिन color combination के कारण ये बाइ दिखती है फ्रेंट में आपको LED headlight मिलती है और रेर में आपको LED tail light मिलती है और बाइक के tank पर आपको एक tank pad मिलता है टैंग को scratches से बचाने के लिए और unibody single seat इस बाइक में दी गई है जो कि काफी comfortable है suspension इसमें आपको telescopic मिलता है plus 100 section 80 का 17 inches का tubeless tire इसमें आपको मिलेगा और पीछे आपको 7 step rider adjustable monoshock suspension मिलता है और 130 section 70 का 17 inches का tubeless tire मिलता है engine इसमें आपको मिलेगा 199.6 cc का single cylinder air cooled 4 stroke 2 valve OHC engine जो maximum power produce करता है 18.4 ps at 8000 rpm का और maximum torque produce करता है 17.1 newton meter at 6500 rpm का और bs6 compliant engine अभी तक इस bike में नहीं आया है hero extreme 200s का price है एक लाख एक शोरू बाकी दोस्तों मेरे हिसाब से bike में features काफी अच्छे हैं इसमें आपको single channel abs मिलेगा digital instrument console मिलेगा और mileage भी आप 50 to 55 km पीगल तक का gain कर सकते हो बाकी आप comment करो कि आप इस bike को 2020 में लेना पसंद करोगे की नहीं तो उमीद है कि आप सभी को मेरी वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो मेरे channel को subscribe करके दबा दीजिए bell icon को क्योंकि मैं आप लोगों के लिए रुजान ऐसी ही वीडि कर दो कोlat्रप्त है कि ये कृट है समय के दुश ये झो कि अभी वीडियो घुश पस्का अपू हरे जर भीडियो और है